Hello everyone, my name is Rahul Shukla. I am a financial coach and an I P trainer. So basically आज का जो वीडियो है वो एक बहुत ही पॉपुलर टाइप ऑफ टॉपिक के बारे में है, that is E T F, exchange traded fund. So E T F क्या है, कैसे काम करता है, कैसे उसको बाय किया जा सकता है, कैसे सेल किया जाता है, उसकी लिक्विडिटी कितनी होती है और उसमें किस तरह से चीज़ों को ध्यान में रखना है, उन सारे ही टॉपिक्स के बारे में आज के इस वीडियो में चर्चा करूंगा। राइट, वीडियो को शुरू करने से पहले एक डिस्क्लेमर कि जो भी आज का वीडियो मैं बनाने वाला हूँ ये टोटली एजुकेशन पर्पज से है, किसी भी स्पेसिफिक प्रोडक्ट को प्रमोट करने की कोई भी बातचीत यहाँ पे नहीं हो रही है। राइट, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सो E T F जो टर्म है that is exchange traded fund. बिल्कुल आसान भाषा में मैं अगर आपको एक एग्जांपल से समझाऊं, जो एग्जांपल मुझे एक बहुत ही पॉपुलर एंड बहुत ही सक्सेसफुल लेडी ने दिया था, her name is Koel Ghosh and she gave me the basically example for that कि जैसे आप मिठाई वाले की दुकान पर जाएं और मिठाई वाले की दुकान पे आपने उसको डायरेक्टली ऑर्डर किया कि मुझे कातू काजू कतली चाहिए, राइट। सो आपने एक काजू कतली का डिब्बा ले लिया, so ultimately you have invested in kaju katli. But मिठाई वाले कह रहे हैं मैम रुकिए या सर रुकिए, मेरे पास ना कुछ एक प्रीसेट्स हैं, पहले से कुछ मिक्स्ड मिठाई के डिब्बे हैं जिनको मैं आपको दे सकता हूँ। तो उसमें हो सकता है सोन पापड़ी भी हो, उसमें हो सकता है रसगुल्ले भी हो, हो सकता है उसमें रसम भी हो, etcetera, some other type of basically things you may buy. अब यहाँ पर दो ऑप्शन हो गए, एक वो जब आपने सिर्फ एक स्पेसिफिक मिठाई को बाय किया, या दूसरा वो जहां पे आप एक साथ कई मिठाइयों को एक प्रीसेट डिब्बा खरीद पाए। So E T F is like the preset मिठाई का डिब्बा, जहां पे आप किसी एक इन्वेस्टमेंट में ना जा करके तीन चार पांच छह तरह के अलग अलग इन्वेस्टमेंट्स में आप जा सकते हैं। सो ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है E T F के बारे में कि ये क्या होता है, that is exchange traded fund. तो इसका मतलब इसमें काफी छोटे छोटे यूनिट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो पहला तो ये हो गया E T F की क्या होता है, अब ये काम कैसे करता है, how E T F works. तो देखें E T F जो वर्क करता है वो आपने मान लीजिए हमने चार पांच लोग दस लोग हैं यहाँ पर और एक गुल्लक हमने बनाया, वहां पे चार पांच दस लोगों ने पैसा लगा दिया, जमा कर दिया उस गुल्लक में। उस गुल्लक से फिर एक व्यक्ति ने पैसा निकाला और उस पैसे को निकाल करके वही एक प्रीसेट मिठाई का डिब्बा खरीद लिया, या ऐसे कुछ चार छह आठ दस कंपनीज के स्टॉक्स बाय कर लिया अगर वो इक्विटी E T F है, या फिर बॉन्ड्स बाय कर लिए, या फिर थीमेटिक फंड्स में इन्वेस्टमेंट कर दिया। तो जब इस तरह से इन्वेस्टमेंट किया जाता है तो बेसिकली उसको E T F कहा जाता है। E T F का बेसिक आइडिया है कि जो कोई एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है उसको छोटी छोटी यूनिट्स में डिवाइड कर दिया जाए, राइट। बेसिकली ये बेसिक थीम है E T F की। अगले जो पॉइंट है E T F के बारे में जानने के लिए, जो कि थोड़ा सा और इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना, कि E T F के टाइप्स क्या होते हैं। देखें, अगर कोई भी E T F जो कि स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहा है डायरेक्टली किसी कंपनी के स्टॉक्स में या पाँच छः आठ दस कंपनीज के ग्रुप के स्टॉक्स में, सो उनको इक्विटी बेसिकली E T F जो है वो कहा जाएगा, स्टॉक E T F उनको कहा जाएगा। हो सकता है कि वो बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर रहा हो, जो E T F है वो बॉन्ड्स में उसका इन्वेस्टमेंट जा रहा हो, तो उसको बॉन्ड E T F कहा जाएगा, जहां पे आपको रेगुलर इनकम जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद कुछ सेक्टर स्पेसिफिक होते हैं, फॉर एग्जांपल किसी E T F का टोटल इन्वेस्टमेंट फार्मास्यूटिकल सेक्टर में जा रहा है, किसी का ए आई में जा रहा है, किसी का ऑटोमोबाइल में जा रहा है, so that is totally different, right. तो वो उस तरह से ये टाइप्स ऑफ E T Fs आपको देखने को मिलते हैं। E T F का नाम ही अपने आप में सब कुछ बताता है, that is exchange traded. इसका मतलब जो सबसे मेजर फायदेमंद चीज है कि ये स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड होता है, सो वहां पे जो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम है वो आपको E T F में नहीं आती, राइट। सो ये बेसिक चीजें हैं जो हमने E T F के बारे में चर्चा की। बट समवन में आस्क कि सर इसका क्या फायदा है, we are happy with mutual funds, we are happy with bank F Ds, R Ds, post office schemes से हम खुश हैं, हम क्यों E T F में जाएं? तो देखें, पहले मैं ऑलरेडी डिस्क्लेमर दे चुका हूं, मैं फिर से बता दूं, this is not a promotional video, सिर्फ एजुकेशन पर्पज से मैं आपको समझाना चाहता हूं। E T F के कुछ मेजर फायदे हैं। सबसे पहला फायदा होता है कि ये जो इन्वेस्टमेंट जाता है वो डाइवर्सिफाइड है, अलग अलग ब्रॉड सिनेरियोज में चार छह आठ दस ऑप्शंस में आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो मल्टीपल एसेट क्लास में जाएगा, सबसे पहला। दूसरा है लिक्विडिटी का। सो लिक्विडिटी का मेजर फायदा क्या है, जैसे म्यूचुअल फंड्स में भी लिक्विडिटी बहुत अच्छी होती है ओपन एंडेड फंड के केस में, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा फायदा है क्योंकि एक्सचेंज ट्रेडेड है, आप कभी भी इनको स्टॉक एक्सचेंज पे बेच सकते हैं या फिर खरीद सकते हैं, तो यह है लिक्विडिटी। जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो कम है in comparison to mutual funds. ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्योंकि ये पैसिवली मैनेज्ड फंड है, एक बार एक E T F के बास्केट में इन्वेस्ट किया गया, उसके बाद उसको रेगुलर चेक नहीं किया जाता, रेगुलरली उसको मेंटेन नहीं किया जाता, तो इसीलिए उसको पैसिवली मैनेज्ड फंड भी कहा जाता है, जिसकी वजह से इसमें जो एक्सपेंस रेशियो है वो कम आता है। And the fourth and the most important aspect is कि ट्रांसपेरेंसी, आपको हमेशा पता होगा कि आपने जो E T F बाय किया है उसका जो फर्दर इन्वेस्टमेंट है वो किन किन जगहों पर हो रहा है या उसका पोर्टफोलियो बेसिकली क्या है, इसके बारे में आपको पता होगा। अगला जो पॉइंट है which is very important to discuss, that is risk scenarios. क्या रिस्क होता है इसमें? तो देखें, बिना रिस्क के कोई भी इन्वेस्टमेंट वर्क नहीं करता, आप ये मान के चले, ठीक है। आप कहीं भी इन्वेस्ट कर रहे हैं डेफिनेटली उसमें रिस्क इन्वॉल्व है, कम या ज्यादा हो सकता है।
यहाँ पर अगर मैं बात करूँ रिस्क फैक्टर की, तो एब्सोल्युटली यहाँ पर रिस्क है और यहाँ पर शायद आप अपनी वैल्यू भी, जो मनी की वैल्यू है वो शायद लूज कर दें। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये जानना है कि यहाँ पे risk in comparison to direct equity कम होता है, क्योंकि यहाँ पे जो डाइवर्सिफिकेशन का ऑप्शन है, मल्टीपल एसेट्स में जो इन्वेस्टमेंट जा रहे हैं वो थोड़ा प्रॉफिटेबल हो सकता है। सो रिस्क थोड़ा सा आप यहाँ पे कम आंक सकते हैं, शायद यहाँ पे थोड़ा कम रिस्क हो। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे आपको होल्ड करनी है, जो मैंने अभी आपको बताया लिक्विडिटी को लेकर के, लिक्विडिटी को लेकर के एक बात यहाँ पर है, किसी भी E T F में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप ये देख लें कि उस इन्वेस्टमेंट बेसिकली उस E T F का वॉल्यूम कितना ट्रेड हो रहा है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि सर हमने E T F bye तो कर लिया पर अब हम उसको बेचना चाहते हैं, तो क्योंकि उसमें वॉल्यूम ट्रेड इतना नहीं है तो शायद वो एट that moment आपका जो E T F है वो हो सकता है ना बिके। सो प्लीज मेक श्योर इसका आप यहाँ पे ख्याल जरूर रखें कि ये कैसे वर्क करेगा, राइट। सो I hope ये E T F का जो कॉन्सेप्ट है वो डेफिनेटली आपको समझ में आया होगा, और ऐसे अगर और वीडियोस आप देखना चाहें सो डेफिनेटली आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.